नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके प्यारे से YouTube channel wifi success classes में। आज हम लोग nda के सेकंड पेपर की बात करेंगे और सेकंड पेपर में जो हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे तो वो साइंस की बात करेंगे और साइंस में आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है भौतिक विज्ञान, फिजिक्स, भौतिक विज्ञान। तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम नंबर का आता है और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं इससे। तो हम लोग इस वीडियो में इस फिजिक्स से रिलेटिव बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से मूल राशि है। अब क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से मूल राशि है, तो मूल राशियों के बारे में हमें पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए कि मूल राशियां कितने प्रकार की होती हैं। तो मूल राशियां आपकी सात प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? तो उसमें सबसे पहले आप नाम ले सकते हैं लंबाई का, नाम ले सकते हैं लंबाई का। उसके बाद में नाम ले सकते हैं द्रव्यमान का। उसके बाद में तो नाम ले सकते हैं आप समय का। उसके बाद में नाम ले सकते हैं आप ताप का। उसके बाद में नाम आप ले सकते हैं विद्युत धारा का, विद्युत धारा। इसके बाद में नाम ले सकते हैं आप ज्योति तीव्रता का, ज्योति तीव्रता। फिर इसके बाद में आप नाम ले सकते हैं पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा। तो ये आपकी सात मूल राशियां हैं। अब इसमें कह रहा है निम्न में से मूल राशि है, तो आपको दिख रहा है कि लंबाई है हमारे पास, तो ये मूल राशि हो गई। चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं तो सेकंड क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, मीटर प्रति सेकंड मात्रक है। बताइए किसका मात्रक है। अगर हम क्षेत्रफल की बात करें, क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल किसका मात्रक, क्षेत्रफल का क्या मात्रक होगा? तो क्षेत्रफल, क्षेत्रफल होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, सही है। यानी कि अगर इसके मात्रक की बात करेंगे तो ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर। सेकंड में आपका आयतन है। अगर हम आयतन के मात्रक की बात करें, आयतन का मतलब लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई, तो यहां से इसका मात्रक हो जाएगा मीटर क्यूब। अच्छा, त्वरण, अगर हम त्वरण की बात करते हैं तो त्वरण का मतलब होता है वेग बटे समय। अब अगर हम वेग के मात्रक की बात करें तो वेग का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड, अपॉन में भी सेकंड आपका हो जाएगा। तो यहां से हम लिख सकते हैं क्या, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब आपका जो मात्रक दिया गया है वो तो इतना ही दिया गया है, तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा वेग। वेग आपका राइट आंसर हो गया। इसके बाद में चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगले क्वेश्चन में कह रहा है एक फर्मी तुल्य होता है। अब एक फर्मी, तो एक फर्मी जो है एक छोटा मात्रक है, किसका है, लंबाई का मात्रक है। अब लंबाई का मात्रक है तो यहां पर सब सभी दूरियां ही दी गई हैं, लंबाइयां ही दी गई हैं। तब अब हम क्या करेंगे, तो हमें पता है कि एक फर्मी, एक फर्मी, एक फर्मी, अच्छा फर्मी से हम क्या करते हैं, तो फर्मी से परमाणु का आकार नापते हैं। क्या करते हैं, फर्मी से परमाणु का आकार नापते हैं, और परमाणु का आकार यानी कि नाभिक का आकार जो होता है वो ten to power minus fifteen metre का होता है। Ten to power minus fifteen metre का होता है। तो ये परमाणुवीय आकार यानी कि नाभिक के आकार वगैरह को नापने के काम में आता है, उसका ये मात्रक है। तो ये आपका ten to power minus fifteen हो गया आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। संवेग की बीमा तुल्य होती है। अच्छा, अगर हम संवेग की बात करें बेटा, संवेग मोमेंटम, संवेग, तो संवेग का क्या होता है, तो संवेग को अगर हम लिखते हैं तो संवेग का होता है द्रव्यमान इंटू वेग। संवेग बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणे वेग। किसी वस्तु के द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को वस्तु का संवेग कहते हैं। P बराबर एम बी आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा। अब इसका मात्रक, तो मात्रक होता है इसका किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। अब किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड इसका मात्रक होता है, तो इसकी बीमा यहीं से क्या आ जाएगी, तो M L T minus one इसकी बीमा आ जाएगी, क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं के जी मीटर और सेकंड इनवर्स। तो यहां से M L T minus one इसकी बीमा आ जाएगी। अब पूछ रहा है इनमें से बताइए भाई, तो हम इनमें से सीधा सीधा हमें पता है कि अगर हमें याद है तो आवेग, आवेग क्या होता है बोले, आवेग को हम लिखते हैं आई से। आवेग को काय से लिखते हैं, तो आवेग को लिखते हैं आई से, इंपल। और आवेग I equal क्या होता है, तो एफ इंटू टी होता है, एफ इंटू टी होता है। तो यहां से ऐसे भी कह सकते हैं कि जो आवेग होता है वो संवेग में परिवर्तन के बराबर होता है, ठीक। तो यहां से हम अब इसकी अगर बीमीय सूत्र देखेंगे तो आई का जो बीमीय सूत्र है वो क्या हो जाएगा, बल। बल का बीमीय सूत्र होता है M L T minus two. इसके बाद में टाइम है तो इसकी बीमा भी टी हो जाएगी। यहां से अगर हम चेक करेंगे तो M L T minus one, यानी कि ये देखिए ये इसके इक्वल है। तो इसका मतलब है कि जो आवेग है, आवेग इक्वल होगा किसके, तो संवेग के। आवेग जो है इक्वल होगा संवेग के, मतलब आवेग का जो बीमीय सूत्र है वो इक्वल होगा संवेग के। चलिए अगला क्वेश्चन, तो यहां पर ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगले क्वेश्चन को पढ़िए क्या बोल रहा है। तो अगले क्वेश्चन का कह रहा है क्वेश्चन नंबर पांच, अदिश राशि है। अब आप लोगों को अदिश राशि, तो बेटा सबसे पहले हम बात करेंगे सदिश राशियों की। सदिश राशियां कौन सी होती हैं, तो सदिश की अगर हम बात करते हैं तो सदिश का मतलब क्या क्या होना चाहिए, दिशा होनी चाहिए, ठीक है, दिशा, परिमाण, परिमाण, दिशा, और क्या होना चाहिए, सदिश योग के नियम का पालन भी करनी चाहिए। सदिश योग के नियम का पालन करना चाहिए। ये सदिश राशियां, ठीक है। सदिश राशियां कौन सी होती हैं, वे राशियां जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा का भी बोध होता है और जो सदिश योग के नियम का पालन करती हैं उनको हम सदिश राशियां कहते हैं। अच्छा, इसके विपरीत अगर हम बात करें अदिश राशियों की, अगर हम बात करें अदिश की, तो अदिश तो जिनमें केवल परिमाण होता है, केवल परिमाण, केवल परिमाण। दिशा की अगर हम बात करेंगे, दिशा की बात करेंगे, ठीक है, तो दिशा नहीं होती है, दिशा नहीं होती है। लेकिन आप लोग एक चीज ध्यान रखना, एक चीज ध्यान रखना, क्या अगर हम दिशा की बात करें तो एक नाम आएगा विद्युत धारा का। किसका नाम आएगा? विद्युत धारा। तो विद्युत धारा के पास दिशा होती है, लेकिन ये सदिश योग के नियम का पालन नहीं करती है। ये सदिश योग के नियम का पालन नहीं करती है, ठीक है, सदिश योग के नियम का पालन नहीं करती है। अब जब सदिश योग के नियम का पालन नहीं करती है तो ये अदिश राशि हो गई। यानी कि अगर हम सदिश राशियों के बारे में पढ़ते हैं तो दिशा होना चाहिए, परिमाण होनी चाहिए और सदिश योग के नियम का पालन भी करनी चाहिए। अदिश राशि की बात करते हैं तो केवल परिमाण होना चाहिए, दिशा नहीं होनी चाहिए। लेकिन एक राशि आपकी क्या आएगी, तो एक राशि आएगी विद्युत धारा जिसमें दिशा भी होगी, लेकिन वो सदिश योग के नियम का पालन नहीं करेगी। तो मतलब यानी कि केवल परिमाण होना चाहिए, सदिश योग के नियम का पालन नहीं करती होनी चाहिए, वो आपकी क्या होगी, अदिश राशि होगी। वो आपकी क्या होगी, अदिश राशि होगी। अब यहां आप देख लीजिए, अदिश राशि है, विस्थापन सदिश राशि है, संवेग सदिश राशि है, त्वरण सदिश राशि है, यानी कि अदिश राशि हमसे पूछा गया, यहां पर दूरी जो है वो आपकी अदिश राशि है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा D. D is the right answer. यानी कि ये आपकी जो है सदिश राशियां हैं, ये सदिश राशियां हैं, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। एक वाहन दो स्थानों के बीच की कुल दूरी की प्रथम आधी को 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से व शेष अंतिम आधी दूरी को 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है। पूरी दूरी के दौरान औसत चाल क्या होगी? हमसे क्वेश्चन कह रहा है कि भाई साहब ये कोई स्थान है ए और ये कोई स्थान है बी। अब कोई वाहन है, यहां पर अगर हम बात करें तो कोई आपका एक वाहन है बढ़िया सा, ठीक है।
यहां से चल रहा है और वो ठीक आधी दूरी को, अगर इस टोटल दूरी को आप कुछ भी मानना चाहें तो मान सकते हैं एस, आधी दूरी को यानी कि एस वाई टू को कितनी चाल से, तो वो चल रहा है बेटा 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से। अब बची कितनी, तो आधी दूरी बची, वो कितनी चाल से चल रहा है, ये इस, इस चाल को हम अगर बी वन मान लें तो ये आपकी बी टू चाल कितनी होगी, बोल रहे हैं भाई साहब 20 किलोमीटर पर आधी चाल को 30 किलोमीटर और आधी दूरी को, मतलब आधी जो दूरी है उसको किससे चल रहा है, 30 किलोमीटर, और अंतिम जो अगली आधी दूरी है उसको तय कर रहा है 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। अब पूरी यात्रा के लिए, संपूर्ण यात्रा के लिए आपसे पूछा गया है कि औसत चाल, तो आप यहां पर याद रखना, यहां पर याद रखना कि जो औसत चाल, औसत चाल, तो औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय, ठीक है, कुल दूरी बटे कुल समय। लेकिन आप यहां पर एक बात ध्यान रखना, यहां से अगर इस तरीके से लगाएंगे तो कुल दूरी बटे कुल समय, तो कहीं ना कहीं आपको टाइम ज्यादा लगेगा। यहां से एक शॉर्ट ट्रिक निकलती है, शॉर्ट ट्रिक निकलती है क्या, तो वो रहेगा औसत चाल बी एवरेज इक्वल, जब आपको डिस्टेंस ना दी गई हो कि कितनी डिस्टेंस चल रहा है, कितनी दूरी चल रहा है, सिर्फ आपको क्या दिया गया है, चाल दी गई है। तो यहां पर अगर, अगर कुल दूरी दो चालों से चली जाए, कुल दूरी दो चालों से चली जाए, ये आप ध्यान रखना, कुल दूरी दो चालों से चली जाए मतलब कुल दूरी v1 व v2 से।
चले, कोई व्यक्ति या कोई वाहन, तब आपको सीधा सीधा याद रखना two V one V two upon V one plus V two. यहां से आप सीधा सीधा मान रख दीजिए, टू टू सही है बेटा, वी वन, वी वन आपका कितना थर्टी किलोमीटर, अच्छा बी टू कितना है आपका ट्वेंटी, अपॉन में V one plus V two यानी कि आपका थर्टी और प्लस ट्वेंटी, ये आपका कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व दो जीरो अपॉन ये आपका हो जाएगा पचास, जीरो से जीरो कैंसिल, यहाँ से काटेंगे तो पाँच दूना दस, कितना बचा दो, पाँच चक्कू बीस, यानी कि चौबीस, चौबीस किलोमीटर पर प्रति घंटा, यानी कि ये आपका सी आंसर आपका हो गया। अगर यही तीन पार्ट में डिवाइड होती डिस्टेंस तब तब यहां से थोड़ा चेंज हो जाता। अगर तीन पार्ट में डिवाइड होती तब क्या होता, तो तीन पार्ट के लिए हम क्या करते, ये आप लोग ध्यान रखना, अगर तीन पार्ट में होती तब हम लोग क्या करते, तो तीन पार्ट में होती तो हम लोग क्या करते, एवरेज कितना होता, दो पार्ट के लिए तो ये हो गया, तीन पार्ट के लिए क्या करते, तो three V one V two V three upon upon आपका क्या हो जाता, V one V two plus V two V three plus V three V one, ये आप लगा देते डायरेक्ट। ये बात आपको ध्यान रखना है, जब तीन भागों में कुल दूरी को चला जाए और इक्वल पार्ट में, ये बात आपको ध्यान रखनी है, बराबर भागों में, ठीक है। ये आपके दो बराबर भागों के लिए, दो बराबर भागों के लिए, ठीक है, और ये तीन बराबर भागों के लिए। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, यदि 250 न्यूटन का बल एक वस्तु पर लगाकर उसे 125 किलोमीटर प्रति सेकंड, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड का संवेग प्राप्त कराया जाता है, तो कितने समय के लिए यह बल उस वस्तु पर लगाया गया है? आपको क्या क्या दिया गया है? तो आपको दिया गया है बल कितना दिया गया है, 250 न्यूटन, ठीक है। इसके बाद में तो इसके बाद में उसका संवेग बताया गया है, संवेग को P से लिखते हैं, तो P आपका कितना दिया गया है, 125 किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, कितने समय के लिए लगाया गया है, तो टी हमसे पूछा गया है। अब टी पूछा गया है तो आपके पास क्या होता है, तो होता है हमारे पास F into T equal P, संवेग में परिवर्तन। ठीक है, बल का आवेग, इसको आवेग भी बोलते हैं, आवेग संवेग में परिवर्तन के बराबर होता है, आवेग संवेग में परिवर्तन के बराबर होता है। तो यहां से आप कैलकुलेट कीजिए कितना आएगा, कितना आएगा, तो बेटा एफ की वैल्यू कितनी है, 250 इंटू टी नहीं पता है, पी आपका कितना है 125, यहां से T equal 125 upon 250, 125 to जा, तो यहां से आपका T equal one by two second, otherwise इसको हम 0.5 सेकेंड लिख सकते हैं। तो ये आपका A is the right answer. Clear है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ऊपर दिए गए समय वेग समय ग्राफ का वांछित क्षेत्रफल कण के निम्नलिखित अभिलक्षणों में से किस एक को निरूपित करता है। अब ये जो आपका क्षेत्रफल दिया गया है, ये जो आपका क्षेत्रफल दिया गया है, अब आपको बताना है कि यहां ये जो आपका ग्राफ दिया गया है और इसमें ये जो क्षेत्रफल है, ये जो छायांकित भाग है, वांछित भाग है, इसका जो क्षेत्रफल होगा किसको प्रदर्शित करेगा, इसका क्षेत्रफल किसको प्रदर्शित करेगा। तो आपको पता होना चाहिए कि इस क्षेत्रफल में अगर हम देखते हैं, इस क्षेत्रफल में अगर हम देखते हैं तो ये जो क्षेत्रफल है किस ग्राफ में, तो बोले वेग क्या दिया गया है, वेग दिया गया है, और क्या दिया गया है, समय दिया गया है। वेग और समय ग्राफ है। ग्राफ आपका कौन सा है, तो ग्राफ है वेग और समय। वेग और समय ग्राफ दिया गया है। वेग और समय ग्राफ से क्या हमें मिलेगा, तो हमें एक तो मिलता है विस्थापन। क्या मिलता है, विस्थापन मिलता है। विस्थापन बराबर क्या हो जाता है, तो वेग, विस्थापन बराबर वेग इंटू समय। विस्थापन बराबर क्या हो जाता है? वेग इंटू समय हो जाता है। अच्छा, दूसरा हमें क्या मिल सकता है? तो त्वरण मिल सकता है। त्वरण बराबर क्या होता है? तो वेग और बटे समय। ठीक है, वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय, वेग बराबर विस्थापन बटे समय, और त्वरण बराबर होता है वेग बटे समय, ये होता है। अब यहां पर क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल, क्षेत्रफल किस चीज को प्रदर्शित करेगा? तो क्षेत्रफल हमेशा याद रखना, वेग समय ग्राफ में क्षेत्रफल हमेशा विस्थापन को प्रदर्शित करता है। अब विस्थापन को प्रदर्शित करता है तो यहां पर संवेग, तो ये तो नहीं होगा, फिर त्वरण ये भी नहीं होगा, फिर तय की गई दूरी चाल, चाल तो होगा नहीं। अब तय की गई दूरी, तो यहां पर दूरी की जगह पे उसको क्या लिखना चाहिए था? विस्थापन लिखना चाहिए था। क्वेश्चन में क्या होना चाहिए था? विस्थापन होना चाहिए था। अब विस्थापन नहीं है, तय की गई दूरी है, तो तय की गई दूरी से आपको क्या समझ में आ रहा है? तो आपको हम बता दें कि जो कभी-कभी, कभी-कभी, हमेशा नहीं, ये बात ध्यान रखना, कभी-कभी जो विस्थापन होता है, विस्थापन होता है वो दूरी के बराबर होता है। लेकिन ये क्या कब होता है? ये भाई साहब कभी-कभी होता है, कभी-कभी होता है, ये परमानेंट नहीं होता है, इस बात को ध्यान रखना। तो यहां पर ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा? तो यहां से आप इसको राइट आंसर मान सकते हैं, तय की गई दूरी को। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, एक गेंद को ऊर्ध्वाधर ऊपर की तरफ फेंका जाता है। अब एक गेंद को ऊर्ध्वाधर ऊपर की तरफ फेंका जा रहा है, उसकी उड़ान के दौरान उसका वेग समय ग्राफ क्या होगा? अब यहां से देखिए, अगर हम यहां से देखते हैं तो आपको ये ए ऑप्शन दिया गया है, ये आपको बी ऑप्शन दिया गया है, ये आपको सी ऑप्शन दिया गया है और ये डी ऑप्शन दिया गया है। ये आपका वेग, ये समय टी, ये वेग, ये समय टी, ये आपका वेग और ये समय टी, ये वेग और ये समय टी, ये ग्राफ दिए गए।
अगर हम पहले ग्राफ को देखते हैं तो पहले ग्राफ में इस तरीके से आपका ग्राफ है, तो पहले ग्राफ में आप देखेंगे B और T के बीच में हमें एक सीधी रेखा मिलती है। तो B और T यानी कि वेग और समय के बीच में जब भी हमें एक स्ट्रेट लाइन प्राप्त हो, एक सीधी रेखा प्राप्त हो जिसका एंगल हर जगह समान रहेगा, तो ये तो ये क्या करता है, एक समान त्वरण, एक समान एक समान त्वरण, ठीक है। इसके बाद में चलिए इसको हटा दें अब। फिर अगला ग्राफ क्या बोल रहा है, तो अगला अगला जो ग्राफ है वो इस तरीके से इन्होंने ड्रॉ किया गया है ऐसे। अब यहां ये जो है वो तो टी को, ये आपका वी को। अब इस ग्राफ को आप देखिए तो इस ग्राफ में हमें दिख रहा है कि किसी वस्तु का पहले वेग था, किसी वस्तु का पहले वेग था। इस ग्राफ में क्या हो कि पहले वेग कितना था स्टार्टिंग में, पहले ग्राफ से अगर हम देखते हैं तो एक चीज हमें यह भी देखने को मिलती है कि इसका प्रारंभिक वेग जो था वो शून्य था। यहां अगर सेकंड ग्राफ में देखते हैं तो जो प्रारंभिक वेग है वो कुछ ना कुछ है, सपोज कर लेते हैं यू है। बाद में तो समय के साथ वेग में कमी आई, समय के साथ वेग में कमी आई। उसके बाद में उसके बाद में यहां पर वेग था, वेग था यहां पर, तो यहां पर जो वेग है वो जीरो हो गया। उसके बाद में जो वेग है वो विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में बढ़ा, यानी कि प्रारंभ की ठीक विपरीत दिशा में वेग का मान बढ़ा, यानी कि वेग बढ़ा विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में वेग बढ़ा। अब विपरीत दिशा में वेग बढ़ गया तो जब किसी गेंद को आप पृथ्वी तल से ऊपर की ओर फेंकते हैं तो एक उच्चतम बिंदु, जब किसी गेंद को आप ऊपर की ओर फेंकते हैं तो एक उच्चतम बिंदु पर जाने के बाद में फिर वो वापस आने लगती है, आने लगती है कि नहीं। अब यहां से आपने अगर फेंका तो किसी ना किसी वेग के साथ फेंका होगा, और फिर, फिर जब वो उच्चतम बिंदु पर पहुंचा होगा तो उसका वेग जीरो हुआ होगा, और फिर उसके बाद में वो नीचे आना लगा। अब जब नीचे आने लगा तो ये नीचे आएगा गुरुत्वीय त्वरण के अधीन। अब गुरुत्वीय त्वरण के अधीन आएगा तो ये गति करेगा, मतलब इसके पास फाइनल वेग कुछ ना कुछ होगा, कुछ ना कुछ होगा, ठीक है। बट पहले के ठीक विपरीत दिशा में, पहले वेग यूं था, अब वेग होगा यूं। तो इसलिए यहां से देखिए वेग था जीरो हुआ और फिर इसी दिशा में बढ़ने लगा, तो ऐसा होगा नहीं, ऐसा आपका होगा नहीं। फिर उसके बाद में इसको देख लेते हैं, तो प्रारंभिक वेग जीरो। अब जब प्रारंभिक वेग जीरो है तो आप ऊपर की ओर फेंक ही नहीं सकते हैं भाई, उसको अगर कुछ वेलोसिटी नहीं देंगे, किसी वस्तु को आप वेग नहीं देंगे तो वो ऊपर कभी नहीं जाएगी। ऊपर नहीं जाएगी तो सीधी सी बात है, अगर प्रारंभिक वेग उसका शून्य है तो ये हो नहीं सकता। फिर इज द राइट आंसर, ये आपका सेकंड ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन को पढ़िए, क्या कह रहा है, ऊपर दिए गए आलेखन में एक कण की गति स्थित समय आलेखन दर्शाया गया है, उपरोक्त आलेखन के लिए सत्य कथन होगा। अब इसमें आपको क्या है, सत्य कथन निकालना है। तो ये स्थित, स्थित का मतलब हम कह सकते हैं दूरी, इधर आपका दूरी और समय ग्राफ है, दूरी और समय ग्राफ है। जब दूरी और समय ग्राफ है तो यहां पर आप अगर देख रहे हैं थीटा का मान, तो थीटा का मान नियत रहेगा, ठीक। तो यहां से पहला ऑप्शन पढ़िए, क्या कह रहा है, v का मान नियत है परंतु मान ऋणात्मक होगा। अब जरा देखिए, हम यहां पर इसी ग्राफ को बना लेते हैं। भाई साहब ऐसे आ रहे हैं, अब ऐसे आ रहे हैं, यहां पर इन्होंने कहा कि ये थीटा है, ये थीटा है। अब ये तो आपका क्या है, ये दूरी है, यानी कि स्थिति दी गई है, दूरी या विस्थापन भी बोल सकते हैं। और यहां पर आपका स्थित है, स्थित का मतलब दूरी या विस्थापन, विस्थापन भी बोल सकते हैं, विस्थापन, ठीक है, स्थित की बात कर रहा है। और ये आपका समय है। तो यहां से जब आपके पास पहले से विस्थापन है, फिर उसके बाद में समय भी है, जैसे जैसे विस्थापन में परिवर्तन हो रहा है समय भी बढ़ रहा है। लेकिन यहां पर अगर हम एंगल की बात करें, किसकी बात करें, एंगल की बात करें, तो angle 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 continue आप देखिए, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल जो है, क्या एंगल कंटिन्यू बढ़ रहा है?
क्या एंगल कंटिन्यू बढ़ रहा है? ये अगर आपका थीटा होगा तो ये भी थीटा होगा, ये भी थीटा होगा, ये भी थीटा होगा, क्योंकि हमने ऐसा पढ़ रखा है कि अगर कहीं भी आप समांतर लाइनें खींच दीजिए और उसको कोई ऐसी लाइन अगर काटेगी तो ये एंगल सब आपस में कैसे होते हैं, बराबर होते हैं। अरे भैया ये तो पढ़ चुके हैं ना, नाइन्थ में, टेंथ में, मैथ में बहुत बहुत बार पढ़ा, ठीक है। तो यहाँ एंगल आपका नहीं बदल रहा है। अब एंगल नहीं बदल रहा है तो इसका मतलब है कि जो आपका वेग रहेगा, वेग बराबर क्या होता है, वेग बराबर होता है विस्थापन, विस्थापन बटे समय। वेग बराबर क्या होता है, तो विस्थापन बटे समय होता है। अब विस्थापन और समय दोनों यहां पर हैं, ये हमारे पास विस्थापन हो गया, ये समय हो गया, तो कहीं ना कहीं वेग को ये प्रदर्शित करेगा। अब वेग को प्रदर्शित करेगा तो जो आपकी ढाल है, क्या है, ढाल, ढाल यानी कि थीटा कैसी है, नियत है। थीटा कैसी है, नियत है। और थीटा अगर नियत होगी तो वेग का मान, वेग का मान कैसा होता है, नियत रहेगा। कैसा रहेगा, नियत रहेगा। चलिए थीटा नियत है तो वेग भी आपका नियत हो गया, ठीक है, विस्थापन और समय ग्राफ में। अब उसके बाद में कह रहा है कि भैया देखिए थीटा का मान बढ़ रहा है, गलत, ये तो गलत हो गया। आलेखन का त्वरण अनंत है, नहीं भाई साहब, ठीक है, क्योंकि वेग नियत है और जब वेग नियत है तो त्वरण उत्पन्न ही नहीं होगा। वेग अगर एक समान रहता है तो त्वरण उत्पन्न नहीं होगा। किसी क्षण पर कण की दो स्थितियां होंगी। अब अगर किसी क्षण पर कण की दो स्थितियां होती तो भाई प्रदर्शित होता कहीं ना कहीं ग्राफ इस तरीके से, दो स्थितियों वाला ग्राफ जो है इस तरीके से कहीं ना कहीं प्रदर्शित होता, ठीक है, जो कण की दो स्थितियों को प्रदर्शित करता, ठीक। ऐसा तो कुछ है नहीं, तो नहीं है, तो इसका मतलब यह भी आपका गलत हो गया। फिर अगर हम वेग को देखते हैं तो यहां पर जो वेग का मान, ये जो नीचे ग्राफ जा रहा है, यहां से वेग का मान कैसा होगा, ऋणात्मक होगा। कंटिन्यू वेग में क्या हो रहा है, कमी हो रही है, तो यहां पर सॉरी यहां से अगर देखते हैं तो वेग क्या है, कंटिन्यू, मतलब यहां से अगर देखते हैं तो वेग कैसा है, ऋणात्मक है। कैसा है, ऋणात्मक है। ग्राफ इस तरीके से दिया गया है। तो वेग नियत तो है क्योंकि रेखा की ढाल कैसी है, नियत है, कांस्टेंट है। थीटा का मान कांस्टेंट है तो बी नियत रहेगा, लेकिन बी घट रहा है, मतलब इसका मान जो है ऋणात्मक, तो यहां पर ये आपका परंतु ऋणात्मक, ये आपका सही ऑप्शन है ए, ये आपका सही ऑप्शन है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है।
अगले क्वेश्चन को देखिए, इसी से रिलेटिव है आपका कौन सा वेग और समय ग्राफ है। वेग और समय ग्राफ में अभी हमने बताया थीटा यानी कि ढाल, ढाल जो होती है थीटा होती है, थीटा अगर भाई एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा, तो सीधी रेखा कहती है कि रेखा की ढाल कैसी है, नियत है। रेखा की ढाल कैसी है, नियत है। ग्राफ आपका कौन सा है, वेग, वेग और समय। तो वेग और समय में जो ग्राफ, जो रेखा की ढाल होती है, ढाल होती है, ढाल, रेखा की जो ढाल है वो आपको क्या बताएगी, त्वरण बताएगी। क्या बताएगी, त्वरण बताएगी। अब जब रेखा की ढाल त्वरण बताएगी, अच्छा क्षेत्रफल आपको क्या बताएगा, क्षेत्रफल, यहां पर ढाल की बात हो गई, ढाल की बात हो गई। अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल यानी कि वेग इंटू समय, तो वेग इंटू समय आपको क्या बताएगा, विस्थापन बताएगा। क्या बताएगा, विस्थापन बताएगा। क्या, क्षेत्रफल। ठीक है, जो क्षेत्रफल है वो विस्थापन बताएगा और जो रेखा की ढाल होगी वो त्वरण बताएगा। अब यहां से आप ऑप्शन को देखिए कौन सा आपका सही ऑप्शन होगा। पहले ऑप्शन को पढ़िए, त्वरण का मान धनात्मक व नियत। भाई साहब देख लीजिए, थीटा आपका नियत है, कंटिन्यू थीटा आपका कैसा है, नियत है, तो त्वरण का मान धनात्मक भी होगा और नियत भी होगा। अगर ये नीचे आ रहा होता तो त्वरण का मान निगेटिव होता, लेकिन अभी क्या है, धनात्मक होगा और कैसा होगा, नियत होगा, ये थीटा के मान से ही। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, अब अगले क्वेश्चन को आप लोग पढ़िए, बढ़िया क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन कह रहा है, 500 मीटर त्रिज्या के वृत्ताकार पथ पर एक कार 30 मीटर प्रति सेकंड के वेग से घूम रही है। ये इस तरीके से भाई कोई वृत्तीय पथ है, ठीक है। अब इस पर कोई एक कार है, कोई एक कार है जो इसकी त्रिज्या कितनी है, तो इसकी त्रिज्या है 500 मीटर। ये त्रिज्या कितनी है, 500 मीटर है। अब ये जो कार घूम रही है कितनी चाल से, तो ये कार की चाल दी गई है कितनी, 30 मीटर पर सेकेंड।
इतनी चाल से घूम रही है। इसकी चाल दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसकी चाल दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की दर से बढ़ रही है। अब आपको पता है कोई भी वस्तु हो, कोई भी कार हो, कोई व्यक्ति हो, कोई साइकिल हो, अगर वृत्तीय पथ पर गति करना चाहती है तो गति तभी कर सकती है जब उस पर अभिकेंद्र त्वरण लगेगा, यानी कि अभिकेंद्र बल लगेगा। तो यहां से अगर हम बात करें, हमें वेग दिया गया है, ये आपकी त्रिज्या आर दी गई है, तो यहां से अभिकेंद्र त्वरण निकाल सकते हैं। अभिकेंद्र त्वरण, अभिकेंद्र त्वरण को ए से लिखते हैं, सी सफिक्स में लगा देते हैं, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। क्या होता है, बी स्क्वायर अपॉन आर। अब बी स्क्वायर अपॉन आर देखिए, बी स्क्वायर अपॉन आर का क्या हो जाएगा, तो यहां से आपका हो जाएगा तीस इंटू तीस अपॉन आर, पांच सौ है आपका, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, बेटा ये नौ हो गया, अपॉन में पांच है, अब नौ अपॉन पांच हो गया, यानी कि ए सी बराबर आपका कितना आया, तो ये नौ अपॉन में फाइव, पांच एकन पांच दशमलव पांच अट्ठे चालीस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये आपका त्वरण आ गया। अब वो कह रहा है कि दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की दर से वेग में बढ़ोतरी हो रही है। अरे भाई ये तो हमने एक त्वरण निकाला, एक त्वरण निकाला तो ये आया आपका। अब इसी में एक दूसरा त्वरण भी है जिसकी बढ़ोतरी हो रही है, यानी कि मान बढ़ रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, तो हमें दो त्वरण हमारे पास हैं, एक तो हमारा ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया गया है, वो कितना दिया गया है, दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, और दूसरा हमने ये कैलकुलेट किया है। अब ये कहीं ना कहीं भाई देखिए, त्वरण हमारे पास अगर दो हैं, एक तो ये ऐसे त्वरण, एक ये स्पर्श रेखीय त्वरण। अब इनका परिणामी निकालेंगे तो हमेशा ध्यान रखना जो त्रिज्या होती है स्पर्श रेखा के कैसे लंबवत मानी जाती है, तो ये दोनों त्वरण कैसे होंगे, लंबवत होंगे, तो इनका परिणामी त्वरण निकालेंगे, यानी कि कार का त्वरण हमें निकालना है, तो परिणामी त्वरण, परिणामी त्वरण, तो परिणामी त्वरण की बात करेंगे तो वो क्या होगा, जब दोनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं, स्पर्श रेखीय त्वरण और त्रिज्य त्वरण दोनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं, तो यहां से हमारे पास इक्वेशन हो जाएगा A C square plus A one square. तो यहां से आप दोनों को सॉल्व कर लीजिए, दोनों को सॉल्व करेंगे तो बेटा एक टू टू जा फोर हो जाएगा और प्लस ये वन पॉइंट एट का स्क्वायर हो जाएगा। अब 1.8 का स्क्वायर अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये 4 और प्लस 18 का 18 में मल्टीप्लाई करना है, कितना 324 होता है, सत्रह सत्रह दो सौ नवासी अठारह, तीन सौ चौबीस ही होगा, 324। तो यहाँ से इतना हो गया, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, रूट के अंदर 7.24। अब 7.24 का रूट वैल्यू निकालना है तो root value root value root value आप 7.24 का रूट वैल्यू निकालेंगे। तो रूट वैल्यू निकालने का तरीका क्या होता है, तो रूट वैल्यू निकालने का तरीका क्या होता है, थोड़ा इसको थोड़ा सा यहाँ से रूट वैल्यू निकालने का तरीका क्या है, तो रूट वैल्यू आप कैसे भी निकाल सकते हैं, यहाँ पर देखिए ऐसे भी निकाल सकते हैं, 7.24 है, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे दो ज़ीरो नीचे आ जाएंगे और दो जीरो नीचे आ गए तो दो जीरो का ये वन बाई टेन तो सीधा सीधा हो जाएगा। अब 724 हो गया, कितना हो गया 724। 724 को हम क्या करते हैं, थोड़ा डिवाइड करके मतलब यानी कि दो पार्ट में डिवाइड, दो पार्ट में, दो पार्ट में चेंज करके लिख लेते हैं, दो भागों में इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। एक आपका टोटल स्क्वायर होना चाहिए, अब टोटल स्क्वायर होना चाहिए तो फिर क्या करें, हमारे पास रहता है क्या, बोले देखिए 25 25 या 625 होता है। अगर हम 26 का स्क्वायर करें तो 26 का स्क्वायर कितना होगा, 26 का स्क्वायर, 26 का स्क्वायर 26 इंटू छब्बीस का स्क्वायर कितना होगा, तो यहां से 6 और 6 दूनी 12, 6 दूनी 12 और 3 15 और आपका 2 दूनी 4 और 1 5, 556। ये गलत हो गया भाई, पचरंग छत्तीस, दो दूना चार, छत्तीस, छः दूनी बारह, बारह, ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया, ये गलत हो गया। छब्बीस, छब्बीस का स्क्वायर, छब्बीस का स्क्वायर, छः छंग छत्तीस और आपका छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस और आपका दो दूनी चार, दो छः, छः सौ छिहत्तर। हमारा कितना है 724, यानी कि कहीं ना कहीं क्या होगा 27, कितना होगा 27। 27 का 27 में मल्टीप्लाई करना भाई, सात सत्ते उनचास और सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, चौदह और चौदह अट्ठाईस, अट्ठाईस और चार बत्तीस और दो दूनी चार और तीन सात, सात सौ उनतीस। सत्ताईस का स्क्वायर हो गया सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस, तो हम सात सौ उनतीस हमने लिख लिया। कितना, तो हमने ज़्यादा लिखा, कितना ज़्यादा लिखा तो पाँच ज़्यादा लिखा। सात सौ उनतीस का रूट वैल्यू कितना होता है, तो सात सौ उनतीस का रूट वैल्यू होता है।
रूट वैल्यू होता है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई टेन सात सौ उनतीस का रूट वैल्यू, तो सात सौ उनतीस का रूट वैल्यू होता है आपका सत्ताईस माइनस यहाँ से आपका कितना फाइव अपॉन सत्ताईस दूना चौवन, सत्ताईस दूना चौवन, ठीक है। यहाँ से आपका टू पॉइंट सेवन हो जाएगा, ये आपका वन बाई टेन, ये सत्ताईस माइनस, इसको सॉल्व करेंगे, पॉइंट लगा दिया, यहाँ से आपका कितना हो गया पचास, भाग नहीं जाएगा, जीरो लगा दिया, यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पाँच सौ, नौ बार चला जाएगा। तो सीधा सीधा ये आपकी बहुत छोटी सी संख्या है, छोटी सी संख्या है, तो यहाँ से सीधा सीधा हम टू पॉइंट सेवन अप्रॉक्सीमेट लिख सकते हैं। तो ये आपका आंसर हो गया टू पॉइंट सेवन। आपको क्या करना है, सिर्फ रूट वैल्यू निकालनी है। इक्वेशन तो आपको ये परिणामी का होता है, ये हमने आपको बता दिया। परिणामी का इक्वेशन लगाना है और परिणामी का इक्वेशन लगाने के बाद में उसको सॉल्व कर देना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। एक छोटी गेंद को यच ऊंचाई से चित्र के अनुसार, ध्यान से सुनना और अच्छे से इसको समझने की कोशिश करना कि एक भाई यच ऊंचाई इस तरीके से, यहां से किसी गेंद को, ये ऊंचाई कितनी है एच, यहां से किसी गेंद को ऐसे छोड़ा जा रहा है और ऐसे आते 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 ये भाई साहब ऐसे घूम जाती है। अब कितने में घूम जाती है, तो ये आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर बले, मतलब वृत्तीय पथ पर घूम जाती है। अब घूम जाती है, ठीक है, एच का मान क्या होगा, इस एच का मान क्या होगा। तो आप हमेशा याद रखना, इस क्वेश्चन में छोटी सी ट्रिक लगेगी और कुछ नहीं है। इसका सोल्यूशन क्या होता है, आप हमेशा ध्यान रखना, अगर किसी कोई भी वस्तु हो जो आप इस तरीके से गिरा रहे हो और वो किसी वलय के रूप में, किसी त्रिज्या के वलय के रूप में पूरा एक घूम जाए, तो पूरा घूमने के लिए आवश्यक होता है वलय के रूप में घूमने के लिए, वलय के रूप में घूमने के लिए वेग कितना होना चाहिए, अंडर रूट फाइव और जी आर। ये आप ध्यान रखें, मिनिमम वेग इतना होना चाहिए। किसी भी वस्तु को, मतलब गेंद को, ठीक है, अगर आप किसी ऊंचाई से गिरा रहे हैं और गिरने के बाद में इस तरीके से ऐसे पथ पर आप गिरा रहे हैं कि वो गिरने के बाद में फटाक से पूरा एक वलय के रूप में, किसी भी त्रिज्या के वलय के रूप में वो पूरा एक चक्कर लगा ले, मतलब घूम जाए इस तरीके से, तो उसके लिए आवश्यक है कि न्यूनतम वेग इतना होना चाहिए। अगर इतना वेग नहीं है तो नहीं घूम पाएगी। चलिए, ये तो हमारी बात हो गई। अब हमें पता है कि यहां पर ऊर्जा, ऊर्जा भैया देखो ऊपर से छोड़ी जा रही है, तो ऊपर से छोड़ने का मतलब इसके पास ऊर्जा कौन सी होगी, तो ऊपर से छोड़ने का मतलब ऊर्जा होगी स्थितिज ऊर्जा। कौन सी होगी, स्थितिज होगी। और स्थितिज का मतलब हो जाएगी एम जी एच। अब ये घूम रही है, स्थितिज ऊर्जा तो भैया ऊपर से गिराई जाएगी, तो ये ऊपर से मतलब इसके पास जहां पर भी होगी तो उसके पास स्थितिज ऊर्जा होगी। अब ये आके भैया घूम रही है तो स्थितिज ऊर्जा कन्वर्ट किसमें होगी, गतिज ऊर्जा में, गतिज ऊर्जा में। अब स्थितिज ऊर्जा जब गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट होगी तो यहां से हम कह सकते हैं कि एम जी एच आपका गतिज ऊर्जा यानी कि हाफ एम बी स्क्वायर के बराबर होना चाहिए। तो रख दीजिए half M B M B square, M से एम कैंसिल, अच्छा जी एच कैपिटल है one by two B square, V square हो जाएगा फाइव जी आर, आर आपका कैपिटल है भैया, जी से जी कैंसिल, तो एच आपका कितना आ रहा है, तो एच आपका आ रहा है five by two R, five by two R, five by two R, सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पर देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है यम द्रव्यमान का एक छोटा सा विराम, एक छोटा सा कण होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कण, ठीक, एक छोटा सा कण विरामावस्था से आर त्रिज्या के गोले के उच्चतम बिंदु से चित्र के अनुसार फिसलता है। अब कोई कण है इस तरीके से, ये कोई गोला है, अब यहां पर किसी कण को हमने रख दिया और वो ऐसे फिसल रहा है विरामावस्था से, यानी कि इसका जो प्रारंभिक वेग होगा वो तो शून्य होगा। विरामावस्था से फिसल रहा है यानी कि इसका प्रारंभिक वेग कितना होगा, शून्य होगा। और फिसलने के बाद में, अच्छा इस पथ की कुछ ना कुछ त्रिज्या होगी, मान लेते हैं आर, क्योंकि क्वेश्चन में भी दिया गया है, ठीक है। अब यहां पर बोल रहा है कि भैया यहां तक आ पाता है पिंड। चित्र को हम थोड़ा सा देख लेते हैं। चित्र में कह रहा है कि पिंड यहां पर आता है और यहां आने के बाद में अलग हट जाता है, फिसलता है ये गोले को जब एच ऊंचाई, मतलब यानी कि गो, यह गोले को छोड़ेगा जब एच का मान होगा, मान लेते हैं यहां पर छोड़ेगा। आप कुछ चीजों का इस टाइप के न्यूमेरिकल में कुछ चीजों का विशेष ध्यान रखना। क्या अगर ये यहां पर छोड़ देगा तो यहां पर छोड़ने का मतलब है कि ये इस स्थिति में, इस स्थिति में कुछ ना कुछ ये एंगल बनाएगा, सही है। यानी कि हम कह सकते हैं, मान सकते हैं, माना थीटा कोण की स्थिति में कण दूर हट जाएगा, कण दूर हट जाएगा। अब दूर हट जाएगा तो अगर ये एंगल आपका थीटा है, ये तो आपकी त्रिज्या आर ही होगी। तो यहां से जरा देखना, क्वेश्चन ने हमसे कहा कि ये जो यहां से लेके यहां तक की ऊंचाई है वो एच है, ये क्या है, एच है। अगर हम इस तरीके से क्वेश्चन को लगाते हैं तो आपको थीटा का मान याद होना चाहिए। तो हमेशा ध्यान रखना कि थीटा पर हट जाएगा तो इसके लिए एक कॉमन सा फार्मूला होता है हटने के लिए कि कॉस थीटा की जो वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए, two by three. Cos theta की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, टू बाई थ्री। अब कॉस थीटा की वैल्यू टू बाई थ्री होनी चाहिए, तो यहां पर आप देखना अगर ये डिस्टेंस हम निकालेंगे, ये वाली डिस्टेंस, तो हमारे हिसाब से कितनी आनी चाहिए? तो हमारे पास ये O हो गया, ये A हो गया, ये B हो गया। इस त्रिभुज में अगर हम लगा दें कॉस थीटा, तो कॉस थीटा बराबर क्या होता है? बोले कॉस थीटा बराबर हमारे लिए तो आधार बटे कर्ण होता है। यहां से देखेंगे तो आधार बटे कर्ण, आधार का मतलब यही तो हमें निकालना है, मतलब ओ बी हमें निकालना है, और कर्ण, कर्ण का मतलब हमारे पास आर हो गया, तो ओ बी हमारी कितनी हो गई? आर कॉस थीटा। कितनी हो गई? आर कॉस थीटा। यानी कि ये जो डिस्टेंस इन्होंने दे रखी है क्वेश्चन में, ये जो डिस्टेंस क्वेश्चन में दे रखी है, अगर इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे हिसाब से कितनी आनी चाहिए? आर कॉस थीटा होनी चाहिए। अच्छा, जब ऊपर से किसी भी पिंड को आप छोड़ेंगे तो फिसलने के लिए, फिसलने के लिए जो मिनिमम कोण होना चाहिए वो इतना होना चाहिए। लगा दीजिए, अब तो आपके पास सारा कुछ है। बोले इस दूरी, ये ऊंचाई इन्होंने दे रखी है R minus H, R minus H हमारे हिसाब से कितनी आई? तो हमारे हिसाब से आर कॉस थीटा आई, ठीक है। अच्छा, यहां से कॉस थीटा का मान रखेंगे तो आर माइनस एच इक्वल आपका क्या हो जाएगा? बोले आर कॉस थीटा का मान है टू बाई थ्री। हमें वैल्यू किसकी निकालनी है? एच की। तो एच इक्वल क्या हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा R minus two R by three. इसको सॉल्व करेंगे तो ये three R minus two R by three, यानी कि ये आपका एच इक्वल हो जाएगा one by three R, one by three R. इस ऊंचाई से ये फिसलना बंद कर, मतलब यानी कि बाहर हट जाएगा, घर्षण नहीं लगेगा। यहां से ये क्या करेगा? हट जाएगा दूर, इसकी सतह पर यानी कि इसके पृष्ठ पर ये फिसलेगा नहीं, इससे जंप कर जाएगा, अलग हट जाएगा। क्लियर? तो यहां से आपका आंसर आर बाई थ्री, आपका सेकंड आंसर सही है। अगला क्वेश्चन पढ़िए भाई। क्वेश्चन कह रहा है एक पिंड का, एक पिंड का एक्स अक्ष के सापेक्ष विस्थापन समय पर समीकरण। अब विस्थापन समय पर समीकरण दिया गया है, तो विस्थापन समय पर समीकरण जो है, विस्थापन यानी कि अंडर रूट एक्स इक्वल कितना दिया गया है? तो आपका दिया गया है टी और plus one, T plus one, ठीक, के रूप के अनुसार निर्भर करता है। अब पिंड का वेग निकालना है, तो आपको पता है कि विस्थापन।
बराबर क्या होता है, विस्थापन बराबर क्या होता है, वेग और इंटू समय। विस्थापन बराबर क्या होता है, वेग इंटू समय। अब हमें निकालना क्या है, तो हमें निकालना है वेग। वेग बराबर क्या हो जाएगा, विस्थापन बटे समय। तो हम क्या करते हैं, स्क्वायर कर देते हैं दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। अब जैसे ही दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो ये x हो जाएगा और ये हो जाएगा t प्लस वन का होल स्क्वायर। यही हुआ। अब हमें क्या करना है, बोले देखो अगर वेग निकालना है तो वेग का मतलब है कि विस्थापन के बटे में समय आएगा, मतलब हमें अवकलन करना पड़ेगा। तो ये आपका डी वी इक्वल होता है d x upon d t, तो इक्वल यहां से आप देखेंगे तो हम d ओवर डी टी क्या लिख सकते हैं, तो ये आपका हो जाएगा टी स्क्वायर प्लस वन और प्लस टू टी, सही है। तो ये आपका हो गया v, v हो गया। तो यहां से हम क्या कह सकते हैं, ये आपका हो जाएगा two t plus zero plus two, यहां से v इक्वल हो जाएगा टू टी और प्लस टू, इतना हो गया। अब इतना हो गया तो हमसे ऑप्शन में क्या कह रहा है, ये तो भाई हमने वेग निकाल लिया, जो इक्वेशन दिया गया तो उसके हिसाब से हमने क्या निकाला, वेग निकाला। अब आपका क्या कह रहा है, बोले देखो समय के साथ बढ़ता है, चेक कर लेते हैं, समय के साथ बढ़ता है, चेक कर लेते हैं। अगर हम चेक करेंगे तो अगर हम t इक्वल रखेंगे जीरो तो कितना आएगा, बोले दो मीटर प्रति सेकंड, दो मीटर प्रति सेकंड। अगर हम t का मान रखेंगे वन तो कितना आएगा, बोले चार मीटर प्रति सेकंड। अगर t का मान रखेंगे थ्री या टू, t का मान कितना रखेंगे थ्री या सपोज टू रख लीजिए, तो कितना आएगा छह मीटर प्रति सेकंड। अगर थ्री रखेंगे तो बोले आठ मीटर प्रति सेकंड। तो कंटिन्यू समय के हिसाब से क्या कर रहा है, बोले बढ़ रहा है भैया। अच्छा, समय के साथ घट रहा है, नहीं घट रहा है। समय पर निर्भर नहीं करता है, अरे भाई साहब ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि टी आया है उसमें, इनमें से कोई नहीं, तो गलत है क्योंकि पहला वाला हमारा सही है, समय के साथ क्या कर रहा है, बढ़ रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन, विराम से एक कण, विराम से एक कण नियत त्वरण के साथ, मतलब त्वरण आपका कैसा है, नियत है, चलना प्रारंभ करता है। कण द्वारा एनवे सेकेंड में चली दूरी, अब कि कोई भी कण हो अगर नियत त्वरण से चल रहा है तो एनवे सेकेंड में चली दूरी का इक्वेशन होता है u और प्लस ए वाई टू और यहां से टू एन माइनस वन, ये होता है। चलिए अब वो क्या कह रहा है, बोले विराम से चल रहा है, यानी कि एस एन इक्वल आपका A by two two N minus one, equation first. ठीक है, दूरी आ गई। बोले एनवे सेकेंड में चली दूरी, ये तो एनवे सेकेंड में चली दूरी थी, ठीक है। अब एन सेकेंड में, एन सेकेंड में चली दूरी, अब एन सेकेंड में चली अगर दूरी हम निकालना चाहते हैं तो एन सेकेंड में चली दूरी तो वो होती है एस बराबर कितना, U T plus half A T square. अब यहां से ये तो हमने रख दिया कि ए टी स्क्वायर, अब टी की जगह पे एन सेकेंड में चली गई दूरी, तो यहां पर, यहां पर हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा यू, क्या हो जाएगा, u into N plus half A N square. ठीक है, अच्छा u कितना है प्रारंभ में, विराम अवस्था में, तो s इक्वल कितना हो जाएगा, zero plus half A N square. ये हो गया इक्वेशन सेकंड। हमें क्या करना है, बोले इनका अनुपात ज्ञात कीजिए। चलिए भाई, S N upon S equal क्या है, A by two two N minus one upon में ए वाई टू और N square. A by two से ए बाई टू कैंसिल हो गया, ए बाई टू से ए बाई टू कैंसिल हो गया। ठीक है, ए बाई टू से ए बाई टू कैंसिल हो गया। अब आपका क्या बचा है, तो S N upon S equal आपका बचेगा two N minus one upon N square. इससे यहां से हम क्या करेंगे, तो two N upon N square minus one upon N square, यहां से ये एन से स्क्वायर कैंसिल, तो एस एन रेशियो एस।
S N ratio S equal आपका क्या बचेगा, तो ये आपका आएगा two y n minus minus one y n square, ठीक है, एन स्क्वायर, ठीक। तो यहाँ से आपका कौन सा आंसर हो गया अनुपात में, तो अनुपात में आपका आंसर टू वाई, ये आपका first is the right answer, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कि एनवें सेकंड में चली गई दूरी, ठीक है, और एन सेकंड में चली गई दूरी, ये दोनों इक्वेशन आपको अच्छे से याद होने चाहिए। वैसे हमारे पास इक्वेशन कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से होते हैं, तो इक्वेशन होते हैं हमारे पास चार। कौन कौन से, थोड़ा इसको रफ करें, रफ करें। गति के चार समीकरण, वैसे तो तीन ही होते हैं, ठीक है। पहला क्या है, v equal u plus a t, दूसरा s equal u t plus half a t square, तीसरा v square equal u square plus two a s, ठीक है। और चौथा एनवें सेकंड में, एनवें सेकंड में चली दूरी, तो एनवें सेकंड में चली गई दूरी के लिए S N equal u plus A y two two n minus one, ठीक है। ये आपके चार इक्वेशन होते हैं, इन्हीं चार इक्वेशन के हिसाब से लग जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं क्या कह रहा है। एक वस्तु एक रस्सी से बंधी है तथा आर त्रिज्या के एक लंबवत वृत्त में घूम रही है। एक रस्सी, ठीक है, अब रस्सी जितनी भैया त्रिज्या होगी उतनी ही रस्सी की लंबाई होगी, सही है, क्योंकि ऐसे घूम रही है। यह चक्करकार मार्ग पर, चक्राकार मार्ग पर एक समान चाल से गति कर रही है। अब एक समान चाल से भैया गति कर रही है, चलिए बढ़िया बात है। अब इन्होंने कहा टी मैक्सिमम और T minimum, T maximum ratio T minimum की वैल्यू दो है। वाह भाई वाह, यानी कि अनुपात दिया गया है। इसको हम यहां पर, ये आपका उच्चतम बिंदु है, ये आपका न्यूनतम बिंदु होगा मिनिमम, ठीक, और ये मैक्सिमम। टी जो है उसको हम क्या बोलेंगे, तनाव, किसमें, डोरी में। अब तनाव जो इन्होंने दे रखा है मैक्सिमम अपॉन तनाव मिनिमम बराबर दो, ठीक, ये दे रखा है। हमारे पास इक्वेशन क्या होता है, बोले देखो भाई अगर हम एम बी स्क्वायर मान लेते हैं कि वी वेग से कोई कण था, कोई भी चीज थी वो वी वेग से गति कर रही है, तो M B square upon R equal हमारा क्या होता है, बोले हमारे पास तो होना चाहिए टी टी ए, यानी कि न्यूनतम बिंदु पर, न्यूनतम बिंदु पर तनाव, ठीक, और माइनस होता है एम जी, ये इक्वेशन फर्स्ट होता है। अगर किसी भी डोरी से बाल्टी वगैरह या किसी भी चीज को बांधकर आप ऐसे ऐसे घुमा रहे हो तो जो न्यूनतम बिंदु होगा नीचे वाला और जो उच्चतम बिंदु होगा ऊपर वाला, उच्चतम बिंदु पर अगर वेग की बात करें तो अंडर रूट कितना होगा, आरजी होगा। न्यूनतम बिंदु पर अगर तनाव की बात करें तो मैक्सिमम होगा वो इतना होगा, ठीक है। अगर हम बेटा उच्चतम बिंदु पर बात करें तो M B square upon R और इक्वल टी बी और प्लस एम जी। क्यों? क्योंकि देखिए न्यूनतम बिंदु पर आपका थीटा जो लगता है वो जीरो अंश और उच्चतम बिंदु पर थीटा लगता है 180 डिग्री, तो उस हिसाब से ये आपका हो जाता है सेकेंड, ठीक है। चलिए यहां पर अगर हम इक्वेशन फर्स्ट व सेकंड से देखेंगे, समीकरण एक व समीकरण दो, समीकरण एक व दो से अगर हम देखेंगे तो हमारे पास क्या हमें मिलेगा, तो समीकरण एक व दो से अगर इनको हम हल करेंगे तो टी बी और plus M G equal T A minus M G, इतना हमें मिलेगा समीकरण एक व दो को हल करने पर। अब यहां से अगर हम देखें इसकी वैल्यू कितनी है, बोले इसकी वैल्यू है दो है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां से आपका टी मैक्सिमम इक्वल हो जाएगा टू टी मिनिमम, हो जाएगा कि नहीं। मिनिमम तनाव उच्चतम बिंदु पर किसी भी चीज को आप अगर घुमा रहे हैं तो जब ऊपर जाती है तो रस्सी में तनाव कम हो जाता है, डोरी में तनाव कम हो जाता है। तो यहां से आपका टी मैक्सिमम न्यूनतम बिंदु पर होगा, ठीक है, और टी मैक्सिमम, अगर हम टी की बात करें तो मिनिमम पर होगा टी मैक्सिमम और मैक्सिमम पर होगा टी मिनिमम, ठीक है। चलिए यहां से वैल्यू अप्लाई कर देते हैं। बोले देखिए टी बी, तो टी बी तो टी बी रहने दीजिए, प्लस एम जी हो गया इक्वल टी ए की जगह पे टू टी बी रख सकते हैं और माइनस आपका एम जी, तो यहां से इसको सॉल्व करेंगे तो आपका टी बी इक्वल, इसको इधर लेके जाएंगे, हो हो, इसको इधर लेके जाएंगे और इसको इधर लेके आएंगे, तो ये आपका क्या हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा TB equal to, TB equal कितना हो जाएगा, TB equal to M G, TB equal to M G. अब ये जो टीबी की वैल्यू टू एम जी है, इक्वेशन सेकंड में अप्लाई कर दीजिए, तो समीकरण दो से, समीकरण दो से देखेंगे तो समीकरण दो से हमें क्या मिलेगा, तो समीकरण दो से हमें क्या मिलेगा, तो जरा देखना, M B square upon R equal TB की वैल्यू कितनी है, टू एम जी और प्लस एम जी, ये हो गया थ्री एम जी, तो M B square upon R equal ये थ्री एम जी हो गया, एम से एम कैंसिल हुआ, तो V square upon R G equal कितना मिला, थ्री मिला, कितना मिला, थ्री मिला। कहाँ भैया है ये थर्ड पॉइंट, क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है, जीरो पॉइंट, अगला क्वेश्चन जीरो पॉइंट वन किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड, तो यम बराबर आपका जीरो पॉइंट वन किलोग्राम दिया। एक पिंड एक मीटर व्यास वाले वृत्ताकार पथ पर त्रिज्या निकाल लेते, दिया क्या गया है, व्यास कितना वन मीटर, त्रिज्या कितनी हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी जीरो पॉइंट पांच मीटर। अच्छा, दस चक्कर प्रति एन, चक्करों की संख्या दस, कितने समय में, तो समय ले रहा है इकतीस दशमलव चार सेकंड में।
अभिकेंद्र बल का मान क्या होगा, एफ सी सेंट्रिपिटल फोर्स क्या होगा। अब सेंट्रिपिटल फोर्स निकालना है, इक्वेशन क्या होता है सेंट्रिपिटल फोर्स का, F C equal M V square upon R. अब यहां पर बी तो दिया नहीं गया, बी नहीं दिया गया, कोई बात नहीं है बेटा। ओमेगा, ओमेगा यहां पर ध्यान रखना, एफ सी इक्वल एक इक्वेशन क्या होता है, एम आर ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। सिंस बी इक्वल होता है वी इक्वल आर ओमेगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अच्छा ओमेगा इक्वल क्या होता है, तो two pi N upon T होता है। बस अप्लाई कर दीजिए। जैसे ही बेटा अप्लाई करेंगे, जैसे ही अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो यहां से एफ, एफ सी इक्वल कितना होगा, एम, एम का मतलब है zero point one into R, R का मतलब कितना है जीरो पॉइंट फाइव, फिर उसके बाद में ओमेगा का स्क्वायर है तो टू का मतलब हो जाएगा फोर, पाई का मतलब तीन दशमलव एक चार इंटू तीन दशमलव एक चार और इंटू एन का मतलब कितना है दस, दस का स्क्वायर कितना होगा सौ, अपॉन में टी स्क्वायर, टी का कितना हो गया इकतीस दशमलव चार, इकतीस दशमलव चार, इकतीस दशमलव चार, ठीक है, ये आपका हो गया। यहां से देखिए अगर पॉइंट को, पॉइंट को इधर पहुंचाएं, इसको इधर पहुंचाएं, यानी कि दो जीरो काट दीजिए, पॉइंट हट गया, ठीक है। अच्छा यहां से पॉइंट हटा, यहां से पॉइंट हटा, तो ये पॉइंट हट गया, ठीक है। तो आपका ये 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 कैंसिल, पांच चक्कू बीस, बीस यानी कि बीस इंटू आपका कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, यानी कि एफ से इक्वल जीरो पॉइंट टू न्यूटन। कौन सा आंसर भाई मैच कर रहा है, ये आंसर मैच कर रहा है। तो आप ध्यान रखना कि सेंट्रिपिटल फोर्स यानी कि ये इक्वेशन होता है, ये इक्वेशन होता है, इसी के इक्वल में हम इसको भी लिख सकते हैं। ये सेंट्रिपिटल फोर्स का इक्वेशन है, यानी कि अभिकेंद्र बल का इक्वेशन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पढ़िए इसको क्या कह रहा है भाई। कथन, क्रिकेट खिलाड़ी किसी गिरती हुई गेंद को पकड़ने के लिए अपने हाथों को नीचे कर लेता है। जैसे आ रही है गेंद, आपने कैच लिया तो हल्का सा हल्का सा हल्का सा डाउन कर लेते हैं। बोले क्यों? कारण कह रहा है कि ऐसा करने से गेंद के संवेग की संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाती है। ऐसा करने से संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाती है।
कथन व कारण दोनों सत्य हैं, व कारण कथन का सही व्याख्या नहीं करता है, गलत। ठीक है, कथन व कारण दोनों सत्य हैं परंतु कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। कथन सत्य है किंतु कारण असत्य है। कथन तो सत्य है, कथन क्या कह रहा है कि भैया हम किसी गेंद को अगर पकड़ते हैं तो हाथों को नीचे की ओर खींच लेते हैं, बिल्कुल सही है, आसानी से खींच लेंगे, क्या होगा, गेंद छूटेगी नहीं, चोट कम से कम लगेगी, गेंद छूटेगी नहीं, चोट कम से कम लगेगी। ठीक है, अब चोट कम से कम लगेगी, यहां तो यह कह रहा है कि भैया संवेग में परिवर्तन की दर कम हो जाएगी, संवेग में परिवर्तन की दर कम हो जाएगी। कथन सत्य है किंतु कारण असत्य है, इज द राइट आंसर. कथन असत्य है किंतु कारण सत्य है, गलत। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन, जब बंदूक से गोली आगे छोड़ी जाती है, ठीक, तो बंदूक पीछे की ओर हो जाती है। हाँ, प्रत्येक क्रिया के बराबर, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। क्रिया प्रतिक्रिया, क्रिया व प्रतिक्रिया बल सदैव आपस में बराबर परंतु विपरीत होते हैं। इज द राइट, सही कह रहा है। कथन व कारण दोनों सत्य हैं, कारण कथन का सही व्याख्या करता है, सही है। क्रिया प्रतिक्रिया बल के कारण ही कोई भी चीज अगर आगे क्रिया हो रही है तो रिएक्शन पीछे ही होगा। चलिए अगला, इसको पढ़िए। नीचे दिए गए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें तथा सही कथन चुनिए। वृत्ताकार गति में कण का संपूर्ण त्वरण हमेशा वृत्त की त्रिज्या के केंद्र की ओर रहता है। अरे भाई साहब ऐसे है, ये इसका केंद्र है, यहां पर कोई चीज है, कोई कण है, कोई कण है, ऐसे भाई साहब कोई कण है, वो इधर जा रहे हैं, ठीक है। अगर एक समान चाल से जा रहे हैं, एक समान चाल से जा रहे हैं तो तो भाई साहब, तो तो भाई साहब त्वरण आपका इधर रहेगा, ठीक। लेकिन अगर इनकी चाल बदल रही है, जो कि अभी एक क्वेश्चन हम लगवा चुके हैं कि उसमें मतलब यानी कि त्वरण में वृद्धि हो रही थी, अगर एक समान चाल से है तो फिर तो ये रहेगा, ठीक है। यदि v नियत है, b नियत है, अगर b नियत है तो ओनली ये रहेगा। लेकिन अगर यदि v परिवर्तित हो, परिवर्तित हो, मतलब वेग बदल रहा हो। अब वेग बदल रहा हो तो भैया एक तो ये है ही, और वेग के बदलने से एक इधर आ जाएगा, वेग के बदलने से, बदलने से, वेग के बदलने से एक इधर त्वरण आ जाएगा। अब एक इधर त्वरण आ जाएगा तो इनका परिणामी तो इधर निकलेगा, मतलब यानी कि सदैव केंद्र की ओर रहता है, ये तो बात गलत हो गई। क्लियर है। एक बिंदु पर कण का वेग सदिश सदैव उस बिंदु पर कण के पथ की स्पर्श स्पर्ज्या के अनुदिश होता है। यस भाई साहब, वेग का सदिश, ये वेग का सदिश उस बिंदु पर जो स्पर्ज्या होती है उसके अनुदिश रहता है, स्पर्ज्या के अनुदिश रहता है। चलिए ठीक है। फिर उसके बाद में एक समान वृत्ताकार गति में औसत एक से अधिक चक्रों के लिए किसी कण का त्वरण सदिश शून्य सदिश होता है। अरे भाई त्वरण सदिश पूरे मतलब यानी कि अगर कोई ऐसे घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है, तो बोले त्वरण का जो सदिश होगा वो क्या होगा, शून्य होगा। ये तो गलत, त्वरण का सदिश शून्य क्यों हो जाएगा? ठीक, तो ये आपका गलत है। अब पहला भी गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया, तो केवल दो, तो केवल दो आंसर आपका सही है। अगला क्वेश्चन, नीचे दिए गए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें तथा असत्य, गलत वाले का चुनाव करना है भैया, गलत वाले का चुनाव करना, ये बात ध्यान रखना। घनत्व तो एक सदिश राशि है। अरे भाई साहब घनत्व तो एक सदिश राशि नहीं है, ये अदिश राशि है। कैसी है? अदिश है। ठीक है, अब घनत्व तो अदिश राशि हो गई, यानी कि इसमें जो दिया गया वो गलत है। चलिए फिर उसके बाद में ये आपका गलत हो गया। फिर उसके बाद में दूरी का मान सदैव विस्थापन के तुल्य होता है। तो ये भी क्वेश्चन अभी हम बता चुके हैं कुछ टाइम पहले कि भैया जो दूरी होती है वो विस्थापन के बराबर होती है, लेकिन लेकिन कभी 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 कभी, हमेशा नहीं होती है, कभी कभी होती है। तो इसका मतलब है कि ये आपका दूरी का मान सदैव विस्थापन के तुल्य होता है, तो ये भी गलत हो गया, सदैव नहीं होता है, कभी कभी होता है। प्रति एकांक समय में तय दूरी को वस्तु की चाल कहते हैं। या भाई साहब चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, ठीक है। अब दूरी बटे समय, समय को उसने कितना बोल दिया, बोले एक। चलिए तो दूरी और चाल कैसी हो गई, बराबर हो गई, ये सही है। अब ये सही है, दो गलत हैं, तो हमें क्या करना है, बोले असत्य का चुनाव करना है। तो असत्य कौन कौन से हैं, यानी कि पहला और दूसरा, पहला और दूसरा, ये राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पढ़िए भाई। निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन का चुनाव करना है, आपकी भाई सही वाले का चुनाव करना है। यदि स्थित सदिश, स्थित सदिश ग्राफ की आकृति अवतलाकार हो, ये इस तरीके से, ये आपका स्थित है, ठीक, स्थित सदिश हो गया, ये आपका क्या हो गया, समय हो गया, ठीक। अब इनमें आकृति आपको कैसी मिले, अवतलाकार, तो त्वरण का चिन्ह ज्ञात किया जा सकता है। अरे भाई अवतलाकार अगर होगा तो त्वरण का चिन्ह माइनस का ही होगा, क्या होगा, माइनस का होगा। अगर अवतला बन जाए तो त्वरण निगेटिव होगा, और ऐसे बन जाए, ठीक है, तो त्वरण आपका प्लस का होगा। कैसा होगा, प्लस का होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, तो त्वरण का चिन्ह ज्ञात किया जा सकता है। अच्छा, वेग का मात्रक, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, वेग का मात्रक मीटर पर सेकंड होता है, गलत है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर नहीं होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है। वेग का मात्रक क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है, सेकंड स्क्वायर थोड़ी नहीं होता, वो तो त्वरण का मात्रक है, तो पहला गलत हो गया। यदि किसी स्थिति में ग्राफ की आकृति अवतलाकार हो तो त्वरण का चिन्ह ज्ञात किया जा सकता है, यस। अच्छा, फिर उसके बाद में अधिकतम क्षैतिज परास के लिए कोणीय वेग, तो अधिकतम क्षैतिज परास के लिए आपने एक क्वेश्चन पढ़ा होगा, क्षैतिज परास का क्या होता है, तो टू you, ये आपका होता है यू स्क्वायर अपॉन जी, और वैसे क्या होता है, U square sine two theta, ठीक है, ये होता है। अब थीटा कितना होना चाहिए, बोले 45 होना चाहिए। क्षैतिज परास में U square sine two theta upon G होता है, और इसमें थीटा कितना होना चाहिए अधिकतम परास के लिए, तो अधिकतम परास के लिए आर मैक्सिमम तभी होगा, आर मैक्सिमम का मतलब है यू स्क्वायर अपॉन जी, ये होना चाहिए। और ये तभी हो सकता है जब थीटा आपका कितना हो, 45 डिग्री हो, कितना हो, 45 डिग्री। तो ये भी आपका गलत है, ठीक, और ये आपका सही है, तो केवल दो सही है, यानी कि सी वाला ऑप्शन आपका राइट आंसर है भैया, केवल दो सही है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, सूची एक और सूची दो को मिलाइए। अरे भाई सूची एक और दो को मिलाना है, फटाफट मिला दो। ऊर्जा, ऊर्जा, ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? जूल होता है। फिर उसके बाद में संवेग, संवेग का मात्रक क्या होता है? किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ये रहा। तो भैया क्या है, दो तीन दो तीन दो तीन कंटिन्यू, दो तीन दो तीन, ये गलत, ये गलत, ये गलत, दो तीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, तारों, इसमें भी मिलान करना है, तारों व पृथ्वी के बीच की दूरी, तारों व पृथ्वी के बीच की दूरी। अरे भैया बड़ी दूरी होती है, बड़ी दूरी को किससे नापते हैं? प्रकाश वर्ष से नापते हैं। चलिए फिर उसके बाद में तारों व पृथ्वी के बीच की दूरी प्रकाश वर्ष, अरे भाई प्रकाश वर्ष में तो नापते हैं, प्रकाश वर्ष, तारों और पृथ्वी के बीच की दूरी प्रकाश वर्ष हो गया। ठोसों की अंतरा आणविक दूरी, अब ठोसों की अंतरा आणविक दूरी एंगस्ट्राम में नापते हैं, किसमें नापते हैं? एंगस्ट्राम में, ठीक। तो तीसरा दूसरा, तीसरा दूसरा, तीसरा दूसरा, ये रहा। और तो ये तो है ही नहीं, ये तो है ही नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, द्रव्यमान गुणे वेग। अब द्रव्यमान गुणे वेग ये कहीं ना कहीं संवेग को भाई साहब प्रदर्शित कर रहा है। द्रव्यमान गुणे वेग एम इंटू वी, तो संवेग ही तो होता है पी। चलिए बल गुणे विस्थापन, तो बल गुणे विस्थापन हमारे ख्याल से कार्य के बराबर होता है, डब्ल्यू बराबर होता है एफ इंटू एस, ठीक है। बल गुणे बलों की क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी टाउ, टाउ बराबर होता है एफ इंटू आर, यानी कि ये आपका हो गया बल आघूर्ण, ठीक है। तो आपका क्या रहेगा, तीन एक चार, तीन एक चार, तीन एक चार, ठीक है। तो ये आपका थे आज के बेहतरीन से क्वेश्चन। अगले वीडियो में आप सभी लोगों को इससे आगे के मतलब यानी कि दूसरे टॉपिक पर रिलेटिव क्वेश्चन फिर आप लोगों के साथ शेयर होंगे अच्छे से। पढ़ते रहिए अपने प्यारे से चैनल wifi success classes. धन्यवाद।